नमस्कार दोस्तों आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत थे आपकी अपनी यूटूब चैनल बनरसा जुकेशन पॉइंट पर सरप्रतम आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक एम शेयर करें इम डिस्कुप्शन बॉक्स जाकर इंस्टा मौजो की लिंक है सुनवाई के दोरान सरकार की ओर से आरक्षन संबंदी आकड़े पेस करने की महलत मांगी गई है सरकार पिछड़ा वर्ग आरक्षन को लेकर डाटा पेस करना चाहती है हाई कोट ने सरकार को महलत दीते हुए अगली सुनवाई की डिट 27 अपरेल दी है अब इसकी यो डि सब्सक्राइब की डेट 27 अपरेल कर दी है अब देखते हैं क्या मामला निकलता है कि किसके कारण सिक्षक भलती संबंदी और नीट पीजी यूजी एवं MPPSC के भी कई परिक्षाएं जो है इससे संबंदित है और इसमें रिजल्ट आज तुगोशत कर दिए गये हैं लेकिन अब आँगे क्या होता है कि इस प्रकास से इसका निर्णाया आता है सभी जानकरिये तब होंगी जब सरकात डिसाइट या कोट डिसाइट कर देता है कि ओभी सिया लक्षन 14 प्रतिशत में लेगा कि 17 प्रतिशत इसी के कारण 2019 के रिजल्ट में भी इतनी देरी हुई 2020 का पर प्रतिशा है बसी पर डिपेंडेंट है कि ओभी सिया रेक्षन 17 प्रतिशत मिलता है कि जग दो प्रतिशत तब देखने में आएगा 17 प्रेल तक सरकार ने डाटा पीस करने की मांगी है मोहलत इसके बाद ही आपको पता चलेगा कि स्कोर्ट की तरफ से क्या निर्णाय आता ह साथी साथ आप फ्रतिशों की यूट्व में इस्ट्रागां टेरिगा मादी के माद्धिम से जोयन कर सकती है और डिस्कुप्शन बॉक जाकर इस्टाम वाजो की लेंगे के माद्धिम से आप हमारे हस्ता लेकर नूर्शी परचिस कर सकती है एवं आप प्रान में पर सकती है तो निश्चत रूप से कारी की सिद्धी होगी धन्यवाद दूर्ट